नमस्कार साथियों, तीन दिसंबर का इंतजार इस देश के सुप्रीम कोर्ट को है या फिर यह आप कहे कि तीन दिसंबर का इंतजार सुप्रीम कोर्ट को भी है, लेकिन एक सवाल हर व्यक्ति के अंदर उठेगा कि राज्य का चुनाव है और उसका परिणाम है, इसका इंतजार सुप्रीम कोर्ट को क्यों हो सकता है? क्या वाकई में सुप्रीम कोर्ट जो है भारत देश के अंदर इस दौर में राजनीति से बहुत प्रभावित है? क्या वाकई इस समय में राजनीतिक सत्ता ने सुप्रीम कोर्ट पर भी नकेल कस रखी है? क्या वाकई इस समय में सुप्रीम कोर्ट के भीतर जो मामले रुके हुए फैसले की तर्ज पर हैं, क्या उसके ऊपर फैसला आ जाएगा? और इंतजार तीन दिसंबर का है। तीन दिसंबर पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव की परिणाम की तारीख, और इस तारीख का मतलब बहुत साफ है कि इस समय आने वाले समय में भारत देश की राजनीति की दिशा क्या होगी और 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर के भारत देश के अंदर मोदी सत्ता और दूसरी तरफ विपक्ष या फिर यह कहे इंडिया अलायंस, यानी इन दोनों की राजनीतिक बिसात जो है इस तीन दिसंबर के ऊपर क्या अटकी हुई है। आज सवाल राजनीति का नहीं, आज सवाल सुप्रीम कोर्ट का होगा। तीन दिसंबर का इंतजार और तीन फैसले सुप्रीम कोर्ट के भीतर रुके हुए हैं। रुके हुए फैसलों के ऊपर फैसला आना क्या भारत देश की राजनीति में सबसे बड़ा बदलाव ला सकता है क्या? क्या यह तीन फैसले ऐसे हैं जिसके जरिए भारत देश की राजनीति एक ही पल में बदल जाएगी? यानी ध्यान दीजिए तो तीन फैसलों के आसपास पीएम मोदी की सत्ता की साँसें अटकी हुई है और इन तीनों फैसलों को बार-बार तारीख दर तारीख दे दी गई और हर बार यह कह दिया गया कि अब फैसला आ जाएगा। ये तीनों परिस्थितियाँ बतलाती है भारत की राजनीतिक स्थितियों को उजागर तक करती है। इन तीन फैसलों के भीतर भारत की आर्थिक स्थिति और कॉरपोरेट का सत्ता के साथ जो क्रोनी कैपिटलाइजेशन का जो साथ है उसको उजागर करती है। इन तीनों फैसलों के भीतर भारत देश के भीतर के सबसे बड़े कॉरपोरेट की हिस्सेदारी और शेयर बाजार के भीतर मैनिपुलेशन का खेल वह भी इससे प्रभावित है। और खास बात तो यह है कि इन तीनों मसलों के भीतर केवल भारत ही नहीं बल्कि दुनिया भर की नजरें भारत पर इसलिए भी है क्योंकि एक तरफ दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश में विधायकों की खरीद फरोख्त और सत्ता परिवर्तन भी हो सकता है, या दुनिया के बड़े-बड़े अखबारों में महाराष्ट्र में शिवसेना के टूटना और उसके बाद एनसीपी के भीतर भी एक गुट का निकल करके भाजपा के साथ खड़े हो जाना, लेकिन इलेक्शन कमीशन की खामोशी, चुनाव आयोग की खामोशी, सुप्रीम कोर्ट का बार-बार तारीख देते चला जाना और इसके बावजूद इसके बाद की परिस्थिति देखिएगा तो याद कर लीजिए जनवरी के महीने में जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई उसके बाद दुनिया भर के भीतर कितना बवाल मचा था। दुनिया भर के कई बैंकर ने रोक लगा दी कि अब इन्वेस्टमेंट अडानी के कंपनियों के ऊपर नहीं होगा, लेकिन यानी हमारे देश के भीतर भारत में सेबी कई तारीखों के साथ अपनी रिपोर्ट को सौंपने में महीने दर महीने की मांग लगातार करती चली गई और जहां पूरी रिपोर्ट सामने जब आ गई, इसके बावजूद तारीख फिर भी मिला। और इन सबों के बीच अंतर्राष्ट्रीय मंच पर रॉयटर की रिपोर्ट भी आती है कि देखिए भारत के अंदर डीआरआई वह भी कह रहा है कि कोयले की आवाजाही में, उसकी कीमत में और उसके जरिए भारत की कंज्यूमर पर कितना बोझ बढ़ा, उन सब का रिपोर्ट निकल करके आती है। और डीआरआई कहती है कि आप निचली अदालत के फैसलों को रोकना चाहिए और यह काम सुप्रीम कोर्ट को करना होगा, जहां निचली अदालत यह कहती है कि दरअसल कोयला की आवाजाही को लेकर के कोई दस्तावेज देने की, अडानी कंपनी को देने की, दस्तावेज देने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के भीतर खामोशी बरती जाती है। और हाल के समय में सबसे बड़ा मुद्दा तो इलेक्टोरल बॉन्ड का है। यह एक अजीबो-गरीब स्थिति है जो सरकार नहीं चाहती है। इस भारत देश के अंदर कौन पैसा देता है राजनीतिक दल को, और इस देश की लोग चाहते हैं, जनता चाहती है कि ट्रांसपेरेंसी तो होनी चाहिए। इन तीनों फैसले अटके हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के भीतर। महाराष्ट्र चुनाव को लेकर के महाराष्ट्र के भीतर की परिस्थितियां इतनी नाजुक हो जाएगी, किसी ने नहीं सोचा। इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर के सुप्रीम कोर्ट जिस दिशा में आगे बढ़ रहा है वह सिवाय समय काटने के कुछ नहीं है। और, और तो और हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बाद जो अडानी कांड और उसके ऊपर बैठ जाना, फैसला न देना, हमें लगता है कि उस तीन फैसलों के रुके हुए परिस्थितियों को आज समझने की कोशिश किया जाए और उसके बाद इस कलई को भी जरा खोलना चाहिए कि आखिर 3 दिसंबर का इंतजार सुप्रीम कोर्ट को क्यों है और कितना राजनीतिक दबाव या फिर कहे सत्ता का दबाव इस समय में तमाम संस्थाओं पर, तमाम इंस्टीट्यूशंस पे है। तो क्या ये सुप्रीम कोर्ट के ऊपर नहीं है? बात कहीं से शुरुआत कीजिए, लेकिन शुरुआत में इस बात को आपको समझना होगा कि दुनिया के भीतर का सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश के भीतर, महाराष्ट्र के भीतर जो कुछ भी होता है, जब सुप्रीम कोर्ट उसके ऊपर फैसला देता है तो खुले तौर पर यह कहता है कि वहां के मुख्यमंत्री गैर कानूनी तरीके से सत्ता के ऊपर बैठे हुए हैं, और वह खुले तौर पर यह कहता है कि महाराष्ट्र के राज्यपाल की भूमिका गैर कानूनी थी। राज्यपाल का मतलब वह राष्ट्रपति के नुमाइंदे के तौर पर राज्यों की उनकी नियुक्तियां होती है राज्यों में। तो क्या राज्यपाल राष्ट्रपति मुख्यमंत्री का होना, प्रधानमंत्री का प्रभावित होना, सत्ताधारी राजनीतिक सब कुछ गैर कानूनी हो, और उसके बावजूद भी जब फैसला नहीं और फैसला देने के लिए जो विधानसभा अध्यक्ष को अधिकार दिया जाता है वह बार-बार चीजों को टालते चले जाते हैं। तो क्या पांच साल के लिए कोई सत्ता अगर चुनी जाती है, जरा आप कल्पना कीजिए कि डेढ़ साल का समय एक ऐसी सत्ता और एक ऐसे व्यक्ति के हाथ में महाराष्ट्र प्रदेश के भीतर जिसकी अपनी राजनीतिक जमीन किस पार्टी से जुड़ी है यह कोई नहीं जानता है, जो किस रूप में कितने तरीके से अपने शिवसेना को छोड़ करके भाजपा के साथ आकर के खड़े हो गए और भाजपा ने उन्हें मुख्यमंत्री बना दिया। और सुप्रीम कोर्ट ने बार-बार जो नार्वेकर हैं, जो वहां के विधानसभा के अध्यक्ष हैं, उनको बार बार राहुल नार्वेकर को वक्त दिया, समय दिया कि आप बताइए, और उसके बाद तारीख बढ़ते बढ़ते स्थिति यह आ गई कि अटॉर्नी जनरल तक ने यह कहा कि हम जाते हैं और दीपावली की सत्ता के बाद, छुट्टी के बाद जरूर फैसला हो जाएगी, लेकिन स्थितियां धीरे धीरे नाजुक होती चली गई। आप आप देखिए 31 दिसंबर 2023 को एमएलए की अयोग्यता के ऊपर शिवसेना का हिस्सा क्या था और असल शिवसेना से निकल करके जो अपनी शिवसेना बना चुके हैं उसके ऊपर चुनाव आयुक्त अफरा तफरी में चीजें को आगे बढ़ा देता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट समय दर समय देता है। इस बात का डर है कि सुप्रीम कोर्ट का मतलब बिल्कुल साफ है कि समय सवेर किया जाए, और इस बात का भी जिक्र है कि चलिए एक समय रंजन गोगोई थे, इस समय डी वाई चंद्रचूड़ हैं, लेकिन समय इस देश का जया हो रहा है। इस दिशा में क्या किसी ने सोचा? जब कुछ चीजें गैर कानूनी है और सुप्रीम कोर्ट इस बात को कह भी रहा है तो फिर उसकी व्याख्या कौन करेगा? जाहिर तौर पर सुप्रीम कोर्ट से बड़ी ताकत किसी भी संस्था के पास नहीं है जो यह बता पाए कि कानूनी क्या है और गैर कानूनी क्या है। अगर गैर कानूनी है तो कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है? इसके बावजूद भी समय दिया गया और स्पीकर ने कहा कि दिल्ली ने कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन जल्दबाजी में वह नहीं करेंगे। पांच साल की सरकार में अगर डेढ़ वर्ष जो कि दिसंबर में पूरे होंगे एकनाथ शिंदे सरकार की, तो उस समय क्या उस दौर में राज्य के मुख्यमंत्री बने रहे, उसके बाद पता चले कि ये पूरे तरीके से गैर कानूनी ही नहीं बल्कि खरीद फरोख्त और जिस तरीके से चीजों को बांटा गया, ये सारी चीजें होती चली गई, इस पर कोई नजरिया, कोई ध्यान किसी ने क्यों नहीं दिया? लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने फैसला नहीं सुना है। सुप्रीम कोर्ट ने बार बार समय दिया, तारीख दिया। और आप याद कीजिए तो जो जून 2022 की एक घटना है जिस बात का जिक्र महाराष्ट्र के भीतर होता है, उसके बाद मई 2023 में संविधान पीठ ने सुप्रीम कोर्ट में बैठ करके अपना फैसला तक दिया, उसके बावजूद भी स्थिति जस की तस है। तो क्या पहली बार इस देश के भीतर में राजनीतिक सत्ता की ताकत इतनी ज्यादा है या राजनीतिक सत्ता चुनाव के मैदान में अगर हारती हुई दिखाई देगी तो क्या सुप्रीम कोर्ट जागृत होगा? यह भी बहुत बड़ा सवाल है। यकीनी तौर पर 3 दिसंबर का इंतजार पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव परिणामों से होगा और चुनाव परिणाम भाजपा के आने वाले समय के सियासत से जुड़े हुए हैं और यह सियासत 2024 की लोकसभा चुनाव के दिशा में जाएगी। तो क्या इंतजार इसी बात को लेकर के है? इसीलिए लगातार इस बात में देरी की जा रही है, फिर इसे टाला जा रहा है। अब इंतजार की घड़ी जब नजदीक आती जा रही है तो 3 दिसंबर सबसे महत्वपूर्ण दिन होगा। लेकिन एक पल के लिए एक दूसरे मामले को इसके साथ ला करके जोड़िए कि यह मामला जो है ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। यह मामला इस देश के भीतर में ब्लैक मनी को व्हाइट करने का है, यह मामला करप्शन को आश्रय देने का है, यह मामला क्रॉनिक कैपिटलिज्म का है। यह मामला बहुत बड़ी तादाद में घूस देने, रिश्वत देने और उसके ऊपर भी खामोशी बरती जाती है।
इलेक्ट्रोल बॉन्ड को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रखा है और दो हफ़्ते का समय इलेक्शन कमीशन को दे दिया चुनाव आयुक्तों की आप ही रिपोर्ट जरा बताइए, हमें समझाइए कि जो बात कही जा रही है उसमें कितनी सच्चाई है और उसके फैक्ट्स और फिगर यानी तथ्य और फिगर क्या है। इलेक्ट्रोल बॉन्ड का मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रोल बॉन्ड का मतलब बहुत साफ़ है, इस भारत देश के भीतर जो भी बड़े रईस कॉर्पोरेट इंडस्ट्री और जो भी बिज़नेस पर्सन है वह इलेक्ट्रोल बॉन्ड को खरीदते हैं और उसको वह उस पार्टी के हिस्से में खरीदते हैं जिस पार्टी के पास यह चला जाता है। 2019 में यह मामला सबसे पहले उठा था और 2019 के में भीतर एक डाटा बहुत बड़ा है कि उस समय में अगर आप इलेक्शन कमीशन से जो डाटा निकल करके निकल के आई या फिर सेंटर फॉर जो मीडिया स्टडीज़ जो है, जो इलेक्शन सीएमआई जो सीएमएस है, जो सेंट्रल फॉर मीडिया स्टडीज़ जो है, उसने 2019 को लेकर के कहा था कि पचपन हज़ार करोड़ पे चुनाव में खर्च हुए। सवाल उठता है कि इस पचपन हज़ार करोड़ में से भाजपा के पक्ष 50 प्रतिशत से ज़्यादा पैसा था और 2019 के चुनाव में इतना पैसा कहाँ से आया और उसके बाद राज्य दर राज्य जो विधायकों की खरीद खरीद फरोख्त हुई, वो पैसा कहाँ से आता है? राजनीतिक समर्थन चाहिए तो उसमें पैसा देना पड़ता है, वो पैसा कहाँ से आता है? विधायकों को खरीदा जाए उसमें पैसा देना पड़ता है, वह पैसा कहाँ से आता है? चुनाव के समय जो पैसे लुटाए जाते हैं, जो पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव हो रहे हैं, उसमें करीब करीब पाँच हज़ार से ज़्यादा, पाँच हज़ार करोड़ से ज़्यादा रकम इस दौर में पकड़ी गई, यह भी बताई गई, यह पैसा आता कहाँ से है? इसी को लेकर के इलेक्ट्रोल बॉन्ड जब लाया जा रहा था, अगर 2018 में आप देखिएगा तो इलेक्शन कमीशन इसका विरोध कर रहा था, आरबीआई विरोध कर रही थी, सुप्रीम कोर्ट तक विरोध कर रहा था। यानी भारत देश के भीतर में कोई संस्था ऐसी थी ही नहीं जो इसके साथ खड़ी थी, लेकिन संसद खड़ा था और संसद के भीतर उनके तमाम वो राजनीतिक जो कि आज के समय में यह सोच रहे हैं कि हमने तो ऐसा सोचा ही नहीं था कि खेल क्रोनिक कैपिटलिज्म के इलेक्ट्रोल बॉन्ड के ज़रिए ऐसा हो जाएगा जिसमें पैसा कौन दे रहा है, इसका नाम ही नहीं आएगा बाहर। और राजनीतिक तौर पर राजनीतिक दल को यह बात पता चल ही जाता है कि कौन दे रहा है अगर वो सत्ता के भीतर है, क्योंकि जानकारी एसबीआई के पास होती है। अब सवाल उठता है यहाँ पर कि जब सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन से कहा कि आप हमें जानकारी दीजिए, तो सुप्रीम कोर्ट यह बात अगर एसबीआई से कहती, स्टेट बैंक से कहती, तो उसके पास तो सारे नाम हैं। और ध्यान दीजिए कि इससे पहले ये पहला मौका ही नहीं है जो जब चीजें टाली गई, जब रंजन गोगोई साहब थे तब भी ये चीजें टाल दी गई थी। इस समय भी क्या चीजें टाली जा रही है? क्योंकि चुनाव आयोग, इलेक्शन कमीशन जब राजनीतिक दल से कहेगा कि आप हमें कहिए, बताइए, तो वह जानकारी दे देंगे उनके पास कितनी रकम डोनेशन की आई है, किसने दी, वो कहेंगे नहीं जानते, इसके लिए आपको एसबीआई के पास जाना पड़ेगा क्योंकि हमें जानकारी नहीं है। और यही बात सुप्रीम कोर्ट के भीतर भी उठी थी कि जो पैसा देता है उसी को राजनीतिक लाभ सत्ता पहुँचा देती है, और यह क्रोनिक कैपिटलिज्म का नई पॉलिसी नीतिगत डिसीजंस लिए जाते हैं। यह फैसला भी सुरक्षित रखा गया और ये बात भारत के भीतर में अगर यह ट्रांसपेरेंट हो जाए कि किस कॉरपोरेट ने किस बिजनेस व्यक्ति को, किस इंडस्ट्रियलिस्ट ने पैसे दिए और उसको उसकी एवज में, उसके बदले में कितना लाभ दिया गया, सब कुछ भारत देश के सामने होगा कि इस ये व्यक्ति सत्ता के साथ खड़ा है और लोगों से पैसा लेकर के वह कॉरपोरेट अपने प्रोडक्ट को बेच करके या अपनी सेवा को दे करके जो लाभ कमाता है, जो मुनाफा कमाता है, वो कितना बड़ा हिस्सा सरकार को देता है और सरकार उसके बदले में किस तरीके से एमएसएमई एमएसई देते उसको बिजनेसमैन को, यह बात सामने क्यों नहीं आएगी। यह इसमें भी बहुत सारी चीजें महत्वपूर्ण है, क्योंकि एडीआर का कहना होता है कि उन्होंने आरटीआई के जरिए चुनाव आयुक्त से भी पूछा। इससे पहले इलेक्शन कमीशन ने चुनाव आयुक्त ने जानकारी दी कि तमाम राजनीतिक दलों से जब हमने कहा तो उनके जो जवाब आए हैं वो हम आपको बता देते हैं। और इलेक्शन कमीशन ने जो जवाब दिया उसमें दरअसल उन राजनीतिक दल ने जवाब दिया था जो कि इलेक्ट्रोल बॉन्ड के पात्र ही नहीं थे, यानी जवाब दे ही नहीं थे, इलेक्शन कमीशन की नहीं है, सुप्रीम कोर्ट की नहीं है, एसबीआई ऐसा पार्लियामेंट से नियम बना दिया गया तो फिर पता चलेगा कैसे किसने किसको दिया। क्या यह संभव है कि भारत देश के भीतर क्या आप किसी को पैसा दे रहे हैं और वह चाहेगा कि वह उसका नाम छुपा रहे और वह एक दान दे दिया, क्यों? क्योंकि उसने उस राजनीतिक दल के विचारधारा से बहुत ज्यादा प्रभावित है। यह तो ठीक है, जैसा मंदिर के भीतर जैसे आप दान देते हैं, जैसे पीएम मोदी ने एक लिफाफा दिया, उस लिफाफे में क्या था, एक पत्रकार ने इसका जिक्र किया कि इक्कीस रुपए और इक्कीस रुपए का जिक्र कांग्रेस के नेता प्रियंका गांधी ने किया, तो चुनाव आयुक्त ने नोटिस दे दिया कि चुनाव बीजेपी की शिकायत में इसमें एक रिपोर्ट के आधार पर आप इसे कैसे कह सकते हैं। तो यानी दान देने की परिस्थिति में जब भगवान के साथ तो आगे चल सकता है कि आपने क्या दिया, लेकिन जब आप पैसा दे रहे हैं तो क्या वाकई भारत देश के कॉरपोरेट इतना दानी है कि वह चाहता ही नहीं अपना नाम आए, या फिर यह कहे कि सौदा पहले ही हो जाता है, डील पहले हो जाता है कि आपको हम सौ करोड़ देंगे, एक हजार करोड़ रुपया देंगे, उसके बदले में हम आपको इस तरह से फायदा लेंगे, और उसके बदले में एसबीआई और बीजेपी के नाम से अगर भाजपा के नाम से अगर पर्चे कटा, यानी जो भी पैसा या चौदह हजार करोड़ से ज्यादा का जो इलेक्ट्रोल बॉन्ड लिया गया उसमें करीब करीब आठ हजार करोड़ से ज्यादा तो भाजपा के पक्ष में गया, तो यह सौदा तो पैसे डील हो जाता होगा, लेकिन ये फैसला रुका हुआ है। लेकिन इस फैसले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट को फैसला लेना है कि एक रुके हुए फैसले पर फैसला लेना और इंतजार तीन दिसंबर का अगर है कि इसके बाद भारत देश की राजनीति में क्या विपक्ष या फिर राजनीति के भीतर क्या परिवर्तन आता है, इस देश के भीतर जो तीसरी प्रति जो हिंडनबर्ग रिपोर्ट के साथ तीसरी परिस्थिति उभरती है, अगर हिंडनबर्ग रिपोर्ट को आप समझिएगा कि जनवरी के महीने में जो आया उस समय को जब याद कीजिएगा तो उसमें अडानीज के कंपनियों का हवाला देते हुए बाकायदा इस बात की जानकारी दी गई थी कि कोयला आयात में कैसे और कथित नियमों की अनियमितता बरती जा रही है उसमें। और इसी को जब आगे देखिएगा तो पिछले समय में जो फाइनेंशियल टाइम्स ने एक रिपोर्ट छापा था, उसने बताया था कैसे कोयला आयात, आयात किया जाता है, कैसे मॉरिशस के रूट से आता है, कैसे उसकी कीमत यहाँ लग बढ़ जाती है, भारत देश के अंदर कीमत बढ़ती है तो कंज्यूमर पर कितना प्रभाव पड़ता है। और यह बातें होते होते और फिर सत्रह नवंबर को जो पिछले दो तीन दिनों पहले की बात है, जो उसमें एक रिपोर्ट आई कि उसने बताया कि जो डीआरआई है, जो भारत देश के अंदर इकोनॉमी ऑफेंस के ऊपर नजर रखता है, उसने सुप्रीम कोर्ट में कहा है कि निचली अदालत ने इससे पहले एक फैसला दिया था अडानी कंपनियों के हक में, जिसने अधिकारियों को सिंगापुर से साक्ष्य जुटाने से रोक ली थी, अनुमति अडानी कंपनी को दी गई थी। अब आप इस बात को हटा लीजिए क्योंकि गड़बड़ियां तो हो ही रही है। और अडानी कंपनी हिंडनबर्ग रिपोर्ट को लेकर के भी अगर आप जनवरी के समय के बाद समय दर समय अगर देखिएगा, तारीख दर तारीख अगर, तो पहले राउंड में सेबी ने चीजें को टालना शुरू किया और सेबी ने जब टालना शुरू किया और आखिर के जब छह महीने के बाद सब कुछ सुप्रीम कोर्ट के पास आ भी गया, तो फिर सुप्रीम कोर्ट में भी वो तारीख तब्दील हो गई। अक्टूबर में कभी पंद्रह अक्टूबर, कभी अठारह अक्टूबर, कभी तीस अक्टूबर की तारीख, लेकिन नवंबर का महीना आ गया तो इंतजार अब तीन दिसंबर का है। तीन दिसंबर का आसपास का ये तीनों मामले इस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं कि जहां पर पहली बार सुप्रीम कोर्ट के भीतर और इस देश के भीतर की लोगों की जो राजनीतिक निर्णय का जो इंतजार है इस देश के लोगों को, क्या भारत देश की राजनीति या फिर यह कहीं भारत के अंदर के फैसले ऐसे तो नहीं हुआ करते थे इससे पहले, या फिर कोई इतना रुकता या फिर इंतजार तो नहीं होता था। क्या भारत देश के भीतर जो अलग अलग संस्था है, जो इंस्टीट्यूशंस को लेकर के जो लगातार सवाल अब तक उठता रहा है कि तमाम संस्थाएं को प्रभावित कर दिया गया, लेकिन अदालती कार्रवाई इससे पूरे तरीके से मुक्त है। तो क्या इस प्रक्रिया में राजनीतिक घटनाक्रम को भी अगर आप समझिएगा तो हो सकता है कि आपके मन में मनीष सिसोदिया का मामला भी आ जाए। जब आखिरी दिन सुनवाई हो रही थी तो उस समय जजेस ने 10 मिनट का समय लिया और कहा हम फैसला सुनाएंगे, लेकिन 10 मिनट के बाद आए तो बेल तो दूर की बात है, और एक ऐसी परिस्थिति में चीजों को ला दिया कि किसी भी हालत में मई 2024 से पहले या जेल से मनीष सिसोदिया बाहर तक नहीं होंगे। तो क्या 2024 के लोकसभा चुनाव इस देश में सब कुछ तय करेगा? और उससे पहले 3 दिसंबर यानी पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव का परिणाम उस 24 के लोकसभा चुनाव को प्रभावित करने वाला सबसे बड़ा राजनीतिक धमाका होने वाला इस देश में, इसलिए 3 दिसंबर का इंतजार है। और राजनीतिक धारा के अनुकूल इस देश की संस्थाएं चलते हैं, तो क्या राजनीतिक धारा के अनुकूल इस देश के फैसले आएंगे? राजनीतिक धारा के अनुकूल इस देश के भीतर सुरक्षित रखे जाएंगे? और राजनीतिक तौर पर ही जब लोग जागृत होंगे और सवालों को लगातार करेंगे और ऐसे ऐसे मुद्दे जब सत्ता को कटघरे में लाकर खड़ा करेंगे तो फैसले आना शुरू होंगे। तो क्या 3 दिसंबर का इंतजार इसी बात को लेकर के सुप्रीम कोर्ट के भीतर है, क्योंकि इलेक्ट्रल बॉन्ड के ऊपर फैसला सुरक्षित रखना और जिस दिन फैसला सुरक्षित रखना और उस दिन के चंद घंटों के बाद भारत देश के भीतर इलेक्ट्रल बॉन्ड के फाइल को दोबारा से खुल जाना कि अब आप जाइए और 6 तारीख से लेकर के 20 तारीख यानी 20 नवंबर तक आप इलेक्ट्रल बॉन्ड खरीद सकते हैं, यानी आज तक की बात, जो मुद्दा सवालों के घेरे में कॉन्स्टिट्यूशनली जो उसका पीठ अध्ययन कर रही है, संवैधानिक तौर पर उसको आगे रखा जाए या फिर रोक दिया जाए, फैसला सुरक्षित है। लेकिन इलेक्ट्रल बॉन्ड आज की तारीख में भी बिक रहे हैं, खरीदे भी जा रहे हैं, लेकिन उनके नाम सामने ना आए, इसकी पूरी व्यवस्था की गई है। और जिस दौर, जिस समय के भीतर आप जब सुप्रीम कोर्ट उन फाइलों को खोल करके देख रही है, जिसका जिक्र सुप्रीम कोर्ट के भीतर भी हो रहा है, जो उस समय तो हम विरोध किए थे, उस समय तो बाकायदा इलेक्शन कमीशन ने भी यह बात कहा था कि इसमें मुश्किल होगी, मनी लॉन्ड्रिंग रोकना मुश्किल होगा, फेमा के कानून कमजोर कर रहे हैं, IT act कमजोर कर रहे हैं, तो क्या उन लोगों के लिए सब कुछ है जो दान करने वाले हैं, दान देना या फिर रिश्वत देना कहें, और रिश्वत के जरिए अपने अनुकूल जो है नियमों को लागू करवा देना, अपने बिजनेस महत्व के लिए, बिजनेस फायदे के लिए सरकार द्वारा नियमों बनवा देना, यह स्थिति क्या इस देश के भीतर है? तो कि आखिर में बहुत बड़े सवाल होते हैं, क्या भारत देश की राजनीति को भी वाकई महाराष्ट्र के भीतर का राजनीतिक फैसला जो है हुआ, उस पर अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला अगर सुनाएगा और स्पीकर की रिपोर्ट के बाद कोई एक ही झटके में महाराष्ट्र के इलेक्शन की तारीख भी लोकसभा चुनाव के साथ आकर के खड़ी हो जाएगी, यह बहुत बड़ा सवाल है। अगला सवाल होता है कि कॉरपोरेट और शेयर बाजार और वहां पर मैनिपुलेशन की जो स्थिति है, अगर ये सारी चीजें एक ही झटके में नजर दुनिया भर के अखबारों को नजर आने लगी है, तो भारत देश के ऊपर उस पर खामोशी क्यों बरती गई? अगर इसके ऊपर फैसला आता है तो कि एक पल में क्या शेयर बाजार के भीतर का मैनिपुलेशन भी इस बात को इंगित करेगा जो लगातार शेयर बाजार दिखाता है कि अब इतने हजार करोड़ के ऊपर चले गए, अब साठ हजार करोड़ की जो वही परिस्थिति जो है, यानी साठ हजार से अस्सी हजार हो जाएंगे और इकोनॉमी का जो पूरा मापदंड है वह शायद पूरा खोखला साबित होगा। अगला सवाल होता है उस इलेक्ट्रल बॉन्ड से जुड़ा है जिसने इस देश के भीतर की जनता को ही नहीं पता चले कि कौन पैसा देता है और किसके अनुकूल सरकार नीतियां बना देती है और वो पैसा क्यों देता है, दान तो नहीं देता। तो क्या यह बात जब सामने आएगी तो एक ही झटके में भारत देश की राजनीति, सत्ता और कॉरपोरेट के पैसे का मिला जुला चेहरा सामने आ जाएगा? पता करते रहिए। तीन दिसंबर का वो समय है जो पांच राज्यों के चुनाव के जब पता नहीं क्या होगा, लेकिन इन तीन राज्यों की ताकत किसकी बढ़ेगी, लेकिन यह बात तो पता होगी कि कब तक इस सारे मामलों को टाला जाए, क्योंकि एनसीपी से निकले हुए अजित पवार जो भाजपा के नजर में 24 घंटे पहले थे, भरस थे और डिप्टी सीएम तक बन गए, और पता चलता है कि आप रूट करके वो घर में बैठे हुए आजकल दफ्तर तक नहीं जाते हैं। लेकिन महत्वपूर्ण ये बात नहीं है, महत्वपूर्ण उस ईमानदारी, उस डेमोक्रेसी का है, उस सिस्टम का है जिस पर पांच लाख करके सत्ता आगे बढ़े और जिसके जरिए भारत देश की इंस्टीट्यूशन ठप पड़ जाए और उस इस दायरे में इस देश की अदालतें क्या पहुंच गई है। सवाल ये बहुत बड़ा है और शायद इसीलिए भी इंतजार सुप्रीम कोर्ट को भी 3 दिसंबर का है। लोग फैसला क्या करेंगे, जनता फैसला क्या करेगी। तो जरा समझिए चुनाव का महत्व भारत देश के भीतर लोकतंत्र के लिए ही नहीं, बल्कि यह कहे कि इस देश के कॉन्स्टिट्यूशनली इंस्टीट्यूशंस और जो सिस्टम है उसको भी ईमानदारी के साथ चलाने के लिए है। और सवाल उठता है कि जनता का कि चुनावी फैसला भारत देश के भीतर क्या कुछ कर सकता है, यह इस बात को जरा आप अंदाज लगाइए कि सुप्रीम कोर्ट 3 दिसंबर का इंतजार कर रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।